कि नमस्कार दोस्तों मैं विटकी बजाज आपी का अपने YouTube channel बज्जान हमें स्वागत करता हूं जोवी दृषक का अज हमारे चैनल पे पहली बार है वो आप ही के अपने YouTube channel बज्जान हमको सब्सक्राइब करें वह पास ही लगा घंटी का बटन जो है हाल पे इसेट करें जिससे के आने वाला जो भी न्यू वीडियो है उसका नोडिखेशन सबसे पहले जो आप सब भाईयों को मिल सके आज की वीडियो बनाने की तारीख बता दे भाई सबसे पहले आपको 18 फर्वरी 2023 की तारीज की है आज की ओ एडरिस हमारा है जी राजिस्तान में जिला श्री गंगा नगर तहसील जो है राई सिंग नगर गंगा नगर से 75 किलमेटर की दूरी पे गूगल मैप पे अगर बजा ड़ी फार्म सर्च करेंगे तो आप सब भाईयों को जो हमारी डेरी की लोकेशन है वो मिल जाएगी एक सबी बाईयों से निवेदन है कि बाई एडरस जो है वीडियों में बता दिया गया है बार बार एडरस के लिए कॉल नहीं करें एक और फिर सुन लें किसी बाई को नहीं सुना राजस्तान में जिला श्री गंगा नगर तहसील जो है राई सिंग नगर गंगा नगर से 75 किल कि दूरी पे गूगल मैप पे अगर वजा डेरी फार्म सर्च करेंगे तो हमारी जो डेरी की लोकेशन है वो जो आप सब भाईयों को मिल जाएगी आज की रेट में काफी अच्छी संख्या में जो बैंसे अपने पास भाई विक्री के लिए उपलब्द हैं जो कोई भाई ता तो भाई एक लो बजट की भेंस भी मिल जाएगी और अगर को भाई एक अच्छे खासे पैसे लगा के एक अच्छी और साबसुत्री जो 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 बी है क्रीबने चाहेगा वो भी मिल जाएगी कीमत जो है बाई स्टार्टिंग रेंज जो है आज की वीडियो में 65,000 और ह बाई एस्ट रेंज है बाई एक लाख पच्छी सजार तो सभी पसों की डिटेल देते हैं तो वीडियो के अंद तक बने रहें वीडियो में छोटी से बड़ी हरे एक बैस की डिटेल दे दी जाएगी जिस किसी बाई को कोई पसुत्रम अच्छा लगे तो वो कॉल कर लें सबसे पहले जो आप स्क्रीन पर देख पारे हो यह थर्ड टाइमर बैस है अभी लगब पंद्रा मिनट पहले ही इसने एक मेल काफ याने के कटडे को जनम दिया है बिलकुल ताजीब यह साफ साफ देख पारे हो आप सब भाई हाइट लेंथ की बात करें तो एक मीडियम हा आइट है ना जादा बढ़ी है ना बिलकुल छोटी है हाइट मीडियम है जैड बलैक है अडर क्वाल्टी काफी अच्छी है मुठी का थन लगा हुआ है जो की एक अकसर दूद वाली बैस की जो पहचान रहती है पूरा दोरा मुठी का थन है आगे के जो थनों पे भी काफ देखता हुआ छोटा गोल्ड रिंग सींग है साफ सुत्री है जैड बलैक है पूछ जो है थोड़ी बहुत वाइट है जो वीडियो में आप सब भाई साफ साफ देख पारे हैं तीसरी बार बच्चा दिया है जो किसान ने हमें जान करी दी कि बाई सेकिंड टाइम में इस अब देखो वाई मोके की बात रहेगी यह बैस तेरा लीटर देती है वह पंदरा देती है सबसे अच्छी चीज इस बैस में एक की देखने को मिल रही है वाई कि इसके जो थनों का साइज है बहुत ही अच्छा है मुठी का थन है अक्सर जो देरी के लिए खरीदना चाता ह है उनकी especially demand रहती है कि जो भी बैस हो एक मुठी का थन हो क्योंकि बहुत ही कम option रहता है कि दोरे थन की बैसे दूद में कहीं कहीं माइनस पॉइंट रहे ऐसा कुछ नहीं होता साब सुत्री बैस है जो आई भी भाई उमीद है कि बहुत ही अच्छी निकलेगी बिलकुल और कीमत रहेगी 90,000 पे अगर कोई भाई अपनी गाड़ी खुद की लेके आएगा तो भाई उनको पे करने होंगे इसके 85,000 गाड़ी खुद की लेके आए अगर गाड़ी हमारी रही तो भाई कीमत रहेगी 90,000 पे साब सुत्री बैस है पूरी चोड़ी पीठ क्वार्टी ह अडरक्वार्टी भाई अच्छी है ताजी भाई भी है इस करन से ठोणों पर काफी जो अच्छा जोश देखने को मिल रहा है साब सुतरी भैंस अब जो दूसरे नंबर पर देख पा रहे हो निली रावी भैंस काफी ज़्यादा भाईयों की डिमांड रहती है एक निली रावी भैंस की और यह तो भैंस भी इस्पेशली उस गाहों से आई है जिसको की हमारे एरिये कार मेरे इसाब से यूपी के भी जो में इस तो भई यहां आते रहते हैं सबी जानते हैं प्योर निली रावी भी है टैग नंबर भाई चांड और बाते हो वाई का की यह बैस है वर गसाना एरिया में फेद्हेमस गाम है जहांकि एक और पुराना जो पाकिस्तान एरिया की बलट-लाइन की बैसे हैं काफी संख्या में हुआ करती थी बट आप कुछ कम देखने को मिल रही है इन सालों में तो वहां की यह बैंस है बहुत ज्यादा अच्छे सब्सक्राइब तो अब कुछ कम है बट उसी जो ब्लड लाइन में से यह बैंस एक है थर्ट आइमर बच्चा देगी तीसरी बार है हाइट है मीडियम से कुछ उपर ही है पूरी चोड़ी पीठ क्वाल्टी है बिल्कुल पतली चमड़ी एक नॉर्मल बंदे की चमड़ी होती है इतनी पतली चमड़ी है साब सुत्री बैंस है वेट काफी अच्छा है लेंथ अच्छी है और जो थनों के जो साइज है मुठी का थन इसमें देखने को मि किसान ने जानकारी दी कि तीसरी बार ब्याएगी ब्याने के उमीद है कि अभी ये 12-13 दिन ये बैंसे ले जाएगी बहुती जादा बड़ा अडर बनाती है बहुती खुले अडर की फुल बड़ा अडर साइज देखने को मिलेगा तैयारी पे दोरा मुठी का धन है नीली सेरावी ब्रीड में हैं बात करते हैं इसकी दूद की तो जो किसान ने बताया कि एक जो अच्छी सेवा से 16 लीटर दूद इसने सेकंड टाइम में किसान के यहां दिया हुआ है अभी तीसरी बार बच्चा देगी अब देखो मोके की बात रहेगी ये 17 देती है ये 18 देती ह क्या पता यह भाई सोडा पी रहे जाए वह बात आती है उसकी सेवा पर और अदर्वाइस और कुछ डिटेल है जो भाई इससे सर्च कर सकते हो इसमें आपको पता लग जाएगा शायद किसान का नंबर होगा तो भी आप पता कर लें भाई कीमत भाई इसकी रहेगी जो भी समय हजार पर 95,000 विदाउट लोडिंग चार्ज विद लोडिंग चार्ज बाड़े समेत रहेगा एक लाग कीमत बहुत ज्यादा अच्छी ब्लड लाइन की है जितनी जो है तारीफ की जाए कम है बहुत अच्छी अच्छी बैसे इस गाउं से निकल के आई है बाई तो कीम इसकी छोटी नहीं है मीडियन से कुछ उपर ही आई है पुरी चोड़ी पीट क्वाल्टी है बात इसकी अडर की आए तो अडर भी काफी इच्छा चोड़ा अडर इसमें देखने हो मैं अब बच्चा लेवरे साब सुत्री बैस है बिलकुर ताजी भ्याई हुई है जो खी साब सुत्री बैस है दूसरी बार बच्चा दिया है जो किसान ने हमें बताया कि फर्स टाइम में इसने किसान के यहां तेरा लीटर दूद जो निकाला हुआ है फर्स टाइम में तेरा लीटर दूद धिया किसान के यहां अब दूसरी बार बच्चा दिया बांदे लेगी मेल काफ कटड़ा है ताजी दिया ही है और बात इसकी कीमत की करते हैं तो कीमत रहेगी जिसकी 88,000, 88,000 रुपए में, 800 किलो मिट तक के दाइरे में घर पोंच करवा दी जाएगी, जो कोई भाई खरीदना चाता है संपरक कर लें, कीमत फिर बता दूँ, 88,000 घर पोंच, अगर कोई भाई गाड़ी खुद की लेके आएगा, तो 83,000 रुपए, 83,000 पे करने होंगे, और ये जो जोटी है, सेकंड टाइमर लेके जा सकता है, साब सुत्री नहीं जोटी है, आइट मीडियम से कुछ उपर ही है, छोटी आइट नहीं है, मुठी के साइज का थन है, चुवाई बहुत अच्छी लगी हुई है, दूद भी काफी अच्छी उमीद है भाई दूद की, बाकी देखो पसू का मोके पे है, तैयारी पे आने के बाद ही पूरा पता लगता है, बाकी अकेली बैंस कुछ नहीं कर पाईगी, जब तक की मालिक अच्छी सेवा नहीं करें, कीमत 88,000 पे गर पहुँच, गाड़ी खुद की लेके हैं, तो तब देख पार हो भाई, एक सेकेंड टाइमर जोटी, बहुत ही अच्छी और बड़ी हाइट लेंड के साथ है, काफी साब शुतरी जोटी है, दूसरी बार बच्चा देगी, बिल्कुल छोटा गोल रिंग सेइंग है, अगर बात करते हैं इसकी पीट क्वालिटी है, तो काफी चोड़ी इसकी पीट क्वालिटी है, कमर में किसी भी तरह का जो कमर में लैदपन है, वो नहीं है, हाइट लैंट अच्छी है, वेट भी काफी अच्छा है, और बियाने के उमीद है कि 12-15 दिन ये जो जोटी है ले जाएगी, रात ही अपनी डेरी पे आईए, थोड़ा बहुत वादी विश्वा जलका जो बोलते हैं वो जरूर देखने को मिलेगा जोटी में, मुठी के साइज का अधन है, अडर बनाना शुरू किया है, जैसे जैसे तैयारी पे आएगी, बहुती अच्छा और बड़ा अडर बाई ये बना लेगी, जो पहले ब्यात जो किसान ने हमें जानका रिदी, कि फॉर्स टाइमर जोटी ने, इसने 14 लीटर दूद जो है पूरे दिन का दिया हु और इतने टाइम में बहुती अच्छी तैयार होके आने वाली जोटी है, कीमत जो कोई भाई खरीद देगा, एक लाख रुपे गर पहुंच तक का रेट है, एक लाख रुपे में आठ सो किलो मिटर तक के दायरे में गर पहुंच करवा दी जाएगी, सेकेंड टाइमर काफी अच्छी जो इसकी एडर क्वालिटी है, तीसरी बार बच्चा देगी, बियाने के उमीद है कि दस दिन भी ये बैंस ले जाएगी, थणों का साइज देख पा रहे हो, बहुत ही अच्छा जो मुठी के साइज का थण देखने को मिलेगा, बहुत ही जादा अच्छे म बात अगर इसकी एडर की आती है, तो अडर बेहत शांदार अडर है बहुत ही बहुत ही बहुत ही अच्छा इसका जो मुक्य पे इसने अडर बना रखा है, बाकि अभी दस दिन उमीद है कि ये ले जाएगी, और जैसे जैसे तैयारी पे आएगी, बहुत ही बढ़ी आडर बनाएगी बाई, एच्छे बगाई को भी फैल कर देने वाला अडर बनाएगी, पूरा मुठी के साइज का थन है, थनो में जो स्पेस है, वो भी काफी अच्छा है, सबसे अच्छी चीज इसके देखने वाले हैं वो थन, काफी अच्छा साइज है थनो का, और अडर भी ब यांत में 16 लिटर दूर जो है दिया हुआ है, लभी तीसरी बार बच्चा देगी, इस बार देखो भाई, 17 देती है, 18 देती है, वो देखो जी मोके की बात रहेगी, उमीद बहुत ही शांदार है, जोटी से की काफी अच्छी उमीद है, दूर बहुत बढ़िया निकाल सकत ही है, कीमत इसकी रहेगी जी, एक लाख आठ जार रुपे, जो भी भाई खरीद देगा, एक लाख आठ जार रुपे में घर पहुंच करवा देंगे, उमीद यही है कि 17-18 लिटर दूर ये बैस निकाल सकती है, एक लाख आठ जार रुपे, आठ सो किलमेंट तक के दायरे म गर पहुंच, माइनस पॉइंट एक सिंगो का रहेगा, कि सिंग भाई इसके खुले है, हाइट लेंथ वेड बेहद शांदार है, छोटी हाइट लेंथ की नहीं है, हाइट लेंथ बड़ी है, साव सुत्री बैस है, तीसरी बार की, अब जो देख पारे हो स्क्रीन पे, चोथी बार बच्चा देगी, हाइट एक बार फिर बता दू, काफी अच्छा और बड़ा साइट जो इसमें आप सब बाईयों को देखने को मिलेगा, सिंगो की क्वालिटी की बात करते हैं, तो जो छोटा गोल्ड इंग सिंग फेस के उपर जलसता हुआ, जो कि एक थर्ट चोथी बार बच्चा देगी, जो किसान ने जानका रिदी, कि भाई थर्ट टाइम में इसने अच्छे बड़ी अगर से आई हुई है, पहले तो ये बता दू सभी बाईयों को, कि बहुत अच्छी जो सेवा की हुई है किसान ने, फर्स टाइम में किसान ने, जो इसका दू दिया हुआ है अभी चोथी बार बच्चा देगी और अडर की जो शेव देखके तो आइडिया यही है कि लग बगए यह साथ आर दस दिन में ब्याद जाएगी बड़ जो किसान नहीं जानका री दी कि भाई इसके बारा या शाय तेरा मार्च को दिन पूरे बताए और दिन होने से प्रतेग वर्स जो है दिन पूरे होने से भाई यह पांच दिन पहले ब्याती है तो लग बगए मान सकते हैं साथ या आठ मार्च को यह बच्चा देगी फोर्थ टाइमर बैंस है बाईस लीटर दूर जो किसान ने फुल बड़ी असेवा से निकाला हुआ बताया औ हो भाई आपको पे करने होंगे 1,25,000 पे 1,30,000 पे में 800 ग्लोंट तक के दाइरे में घर पोंच 12,000 प पे करने होंगे और गड़ी खुद की लेरे हैं अच्छा मुठी के साइज का ठंड लगा हुआ है हलकी निली रावी में क्रोस है पूरी बड़ी ये जो है बैंस है पूरे फुल साइज की कीमत एक बार फिर बता दू एक लाग तीस हजार पे में आट सो किलोमेट तक के दाइरे में घर पहुंच गाड़ी खुद की लेके आएंगे तो एक लाग पच्चीस हजार पे पे करने होंगे किसान के यहां 22 लीटर दूद निकाला है आपके यहां यह 18 दे 20 दे वो आपकी सेवा पे निर बर है जो जो डिटेल किसान के दुबारा मिली है वो आप सब बाईयों के साथ शेयर कर रही है अब जो देख पारे हो स्क्रीन पे यह जो बैंस है फोर्थ टाइमर है चोथी बार बच्चा देगी हाइट लेंथ की बात करें तो हाइट छोटी नहीं है अच्छी हाइट की है थनो का साइट जो है काफी अच्छा है और सीवो की बात करें तो डवल गोल रिंग सींग बिल्कुल छोटा और डवल गोल रिंग सींग है चोथी बार बच्चा देगी ब्याने के उमीद है कि अभी ये दस दिन भाई बड़े ही अराम से जो ले जाएगी अडर भाई इसने बनाना शुरू किया है दस बारा दिन अभी ये ले जाएगी अडर बनाना शुरू किया है मुठी के साइज का थन है काफी अच्छी जो क्वालिटी वाई ये बैंस है वजन जो है जरूर कम देखने को मिलेगा बड़ जो दूद की बात करें तो दूद में क काफी अच्छी रहने वाली है पिछले ब्यांत किसान के यहां 14 लीटर दूद इस बैंस ने निकाला हुआ है ये गरीब से परिवार से आई है अब भाई सेवा की बात है जैसी सेवा करोगे वैसा दूद निकाल लोगे अगर इसकी अच्छी खासी सेवा होती है तो बहुत अच्छी उमीद है बैंस से कि काफी अच्छा बैंस से ये दूद दे सकती है बात इसकी कीमत की आती है तो कीमत भाई इसकी रहेगी 90,000 विद लोडिंग चार्ज चोटा गोर्णिंग सींग है साब सुतरी बैंस है चोथी बार बच्चा देगी जी थनों का साइज काफी देरी फर्म सर्च करें डेरी की लोकेशन आपको मिल जाएगी अब देख पारे स्क्रीन पे ये भी वाई फॉर्थ टाइमर है चोथी बार बच्चा देगी हाइट एक एवरेज साइज है सींग जो है चोटा गोल है फेस के उपर जज़ता हुआ थोड़ा सा खुला जरूर ह पड़ फेस के उपर ज़स्ता हुआ सींग है काफी साब सुतरी है बोडी वेट जो है काफी अच्छा है थनों के साइज की बात करें तो अच्छा मुठी के साइज का थन देखने को मिलेगा पीट क्वार्टी बेहद शानदार है काफी चोड़ी पीट क्वार्टी है कमर में किसी भी तरह का लैदापन ये ऐसा कुछ नहीं है जो किसान ने बताया कि 10 दिन अभी ये बियाने के ले जाएगी 10 दिन बियाने के बाकी है अडर जो है काफी अच्छा खुला अडर इसमें देखने को मिलेगा 10 दिन बाकी बताया किसान ने वहाल फिलाल अच्छा अडर बना रखा है मुठी के साइज का थर्ण है थर्ण में स्पेस है वो भी काफी अच्छा है जैड बलैक बैस है पूछ थोड़ी बहुत वाइट है जो वीडियो में साब साब देख पा रहे हो अगर इसकी और लोकेशन की जाच करनी है तो भाई ये टैग नंबर आपको दिखा दिया गया है कोई भी बैसे हैं लोकल हमारे ये एरिय की हैं ऐसे नहीं है कि किसी भी बजार वगएरा से खरीद के आप सब भाईयों के लिए लेके आते हैं कोशिश भी रहती है कि जो एक देखी वाली बैसी लेके आए किसी भी तरह के बजार से बैसे नहीं खरीदी जाती सीधा डारेक्ट जो है कच्चा खुंटा जो किसान की घर से ही खरीद के लाई जती है साब सुतरी बैस है बात करते हैं इसकी कीमत की तो भाई इसकी जो कीमत है वो रहेगी 88,000 विद लोडिंग चार्ड जो भाई खरीदता है 88,000 वे में 800 किलमेट तक के दाइरे में गर पहुंच करवा देंगे अगर गाड़ी खुद की लेके आएंगे तो भाई आपको पे करने होंगे 83,000 पे तो लगबग बैंसों की डिटेल आप सब भाईयों के साथ शेर कर रहे है अच्छी से हलकी जैसी भी बैंसों की वैसा उसका रेट बता दिये जाएगा अब देख पारें उसक्रीन पे ये थर्ट आइमर बैंस है तीसरी बार बच्चा देगे हाइट लेंथ की बात करें तो एक मीडियम हाइट है ना ज़्यादा बड़ी है ना छोटी मीडियम कहलो या मीडियम से उपर कहलो बट छोटा साइज नहीं है साब सुद्री बैंस है चोड़ी पीट कौल्डी साब साब देख पारे हो फेस के उपर ज़स्ता हुआ चोटा गोल जो रिंग सींग है साब सुद्री बैंस है जैड बलेक है पूँच थोड़ी बोट वाइट है जो वीडियो में आप सब भाईयों को साब साब दिखा दी गई है बिलकुल गोल खुरकी है पका वगएर आया ऐसा कुछ मानने की कोई दिक्त नहीं आईगी थणों का साइज भाई आल फिलाल भी अच्छा है बाकी भाई उमीद है कि बैयाने के अभी दस दिन ले जाएगी जैसे जैसे तियारी पे आईगी काफी अच्छा जो थण निकाल के लाएगी बैस और मोके पे अडर काफी अच्छा है बांदे बे अंदर ले जाएगी मोके पे काफी अच्छा जो इसमें अडर बना रखा है बाकी 10 दिन बाकी है दस दिनों में बहुत ही अच्छा और बड़ा ड्रेस में देखने को मिलेगा बात करते हैं इसके दूद्गी तो जो किसान ने बताया कि भाई दूसरी बार में इसने 14 लीटर जो किसान के यहां दूद्ध निकाला हुआ है अभी तीसरी बार बच्चा देगी और इस बार उमीद अच्छी है दूद्गी और बात करते हैं इसके कीमत की तो जो भी भाई खरीद देगा कीमत भाई इसकी रहेगी 95,000 रुपे 95,800 किलमेट तक के दाइरे में 95,000 रुपे में गर पहुँच करवा दी जाएगी साब सुतरी बैंस है तीसरे ब्यांत है अब स्क्रीन पर देख पा रहे हो यह सैकेंड टाइमर जोटी है हाइट मीडियम है ना जादा बड़ी है ना छोटी है सिंगों का साइज जो है खुले सींग है खुला सींग है भाई साब साब देख पा रहे हो और बोड़ी वेट काफी अच्छा है दूसरी बार ब्याई है ताजा ब्याई हुई है जो बच्चा दिये आज इसे लगए